नमस्कार, apka akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को भाजपा की संसदीय दल की बैठक में जो विपक्षी दलों का नया गठबंधन बना है इंडिया के नाम से, उस नाम को लेकर हमला किया। विपक्ष उसका जवाब दे रहा है कि उनको इंडिया से जो है वो चिढ़ हो गई है, वो इंडिया नापसंद आने लगा है और इस तरह की बातें। विपक्ष टिका हुआ है नाम पर, प्रधानमंत्री टिके हुए हैं नैरेटिव पर। ये दोनों में बुनियादी फ़र्क है। प्रधानमंत्री जहां हमला कर रहे हैं उसकी ओर या तो विपक्ष का ध्यान नहीं है या विपक्ष जानबूझकर उस ओर जाना नहीं चाहता। दोनों में से जो भी हो, जो बात प्रधानमंत्री कह रहे हैं वो लोगों तक पहुंच रही है। उन्होंने कहा क्या है, दो तीन बातें कही हैं, बड़ी महत्वपूर्ण बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया नाम रख लेने से कोई राष्ट्रवादी नहीं हो जाता, नेशनलिस्ट नहीं हो जाता, इंडिया का शुभचिंतक नहीं हो जाता। नाम तो ईस्ट इंडिया कंपनी भी था जिसने इंडिया को लूटा। नाम इसीलिए रखा गया था, इंडिया नाम उसमें शामिल किया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी में। उनका कुल मकसद उसके पीछे ये था कि उनको भरमाना था लोगों को, ये, ये, ये विश्वास दिलाना था कि वो भारत के हित के लिए कर रहे थे। लेकिन एक और बात बड़ी इंपॉर्टेंट प्रधानमंत्री ने कही, जो अभी तक कांग्रेस के लोग कभी कहते नहीं। तमाम इति-, इतिहासकार उसका जिक्र तो कहीं-कहीं हो जाता है, लेकिन उसको दबा कर रखा जाता है। 1885 में बनी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस, प्रधानमंत्री ने जिक्र किया। एक पार्टी बनी, किसने बनाई? अंग्रेज़ों के समर्थक, उनके साथी ए ओ ह्यूम। और उन्होंने कहा, बहुत ज़्यादा विस्तार में नहीं गए, उन्होंने कहा ये पार्टी बनी क्यों? आप ये समझिए कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का, यानी आज की जो कांग्रेस पार्टी है, उसका गठन क्यों हुआ था, उसका मकसद क्या था। उसके नेता दिन रात, सुबह दोपहर शाम ये दावा करते हैं कि हमने आज़ादी दिलाई, हमने आज़ादी का आंदोलन लड़ा। प्रधानमंत्री वहाँ चोट कर रहे हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम आपको याद होगा, उसमें कांग्रेस नाम की कोई चिड़िया नहीं थी उस समय तक। कांग्रेस का दूर दूर तक पता नहीं था। कांग्रेस के जो नेता हैं, जिनके बारे में, जिनको ये, ये उपाधि दी जाती है या, या श्रेय दिया जाता है कि उन्होंने आज़ादी दिलाई, उनमें से किसी का कहीं कोई नाम नहीं था। अठारह सौ सत्तावन का जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ उससे अंग्रेज़ हिल गए थे। उनको मालूम था कि इस बार इससे इसके आगे जब होगा, दूसरा जब होगा, तब उनके लिए संभालना मुश्किल हो जाएगा। वो स्वतंत्रता संग्राम का वो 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 पहला प्रयास सफल इसलिए नहीं हुआ कि उसका कोई स्पष्ट नेतृत्व नहीं था। उनको मालूम था कि इसके बाद अगर विद्रोह हुआ तो उसमें भारतीय सेना के लोग शामिल होंगे और नौसेना में जो विद्रोह हुआ उससे उनको समझ में आ गया कि स्थिति खराब हो सकती है, तो एक सेफ्टी वॉल्व बनाओ कि लोगों को विरोध करने का, अपना आक्रोश जताने का, इस सब का मौका मिल जाए। उसके लिए कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ। कांग्रेस पार्टी का गठन कोई आज़ादी का आंदोलन लड़ने के लिए नहीं हुआ था। इस कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ था अंग्रेज़ों की मदद करने के लिए, ब्रिटिश सरकार की मदद करने के लिए, उनके शासन को सुगम बनाने के लिए, जिससे वहाँ पर भारत के लोग, भारत के राजनीतिक लोग जो है वो उस पार्टी में शामिल हों और उस पार्टी के जरिए ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आंदोलन ऐसे चलाएं जिससे सरकार को कोई नुकसान न हो और लोगों की भड़ास भी निकलती रहे, लोगों की ये इच्छा कि वो ब्रिटिश सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं ये भी पूरी होती रहे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बाद में जो कुछ हुआ महात्मा गांधी ने किया, बाकी लोगों ने किया, वो सब निरर्थक था या या वो सब दिखावा था, लेकिन उस सब की वजह से आज़ादी मिल गई। ये इस अगर आप इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं तो आप अपने निष्कर्ष पर पुनर्विचार कीजिए। मैंने पहले एक वीडियो में बताया था कि दो तीन कारण थे। एक ने, नेवी का जो नेवल म्यूटिनी थी, नेवी का विद्रोह, दूसरा नेताजी सुभाष चंद्र बोस, उनके डर से अंग्रेज़ समय से पहले छोड़कर भागकर गए। ये कांग्रेस पार्टी उनके उस काम नहीं आया। उनको समझ में आ गया कि कांग्रेस पार्टी को जिसलिए उन्होंने बनाया था वो उसका लक्ष्य पूरा हो चुका है, अब इससे ज़्यादा उनकी मदद कांग्रेस पार्टी नहीं कर सकती। तो कांग्रेस पार्टी वो सेफ्टी वॉल्व थी जो आज़ादी चाहने वालों के मन में जो आक्रोश था उसको उसको एक वेंटिलेशन दे सके, इसलिए कांग्रेस पार्टी का गठन हुआ था। प्रधानमंत्री उस मर्म पर चोट कर रहे हैं कांग्रेस के, ये बात कांग्रेस को शायद अभी समझ में नहीं आ रही है। दूसरा, उन्होंने कहा कि नाम रख लेने से क्या होता है। नाम रख लेने से कोई नेशनलिस्ट नहीं हो जाता। अगर नाम रखने से कोई इंडिया का हितैषी, इंडिया का विकास चाहने वाला, इंडिया की सुरक्षा चाहने वाला, उस उसके लो, लोगों की सुरक्षा और और जो है विकास चाहता हो, उनकी तरक्की चाहता हो, ऐसा नहीं हो जाता। ऐसा होता तो फिर इंडियन मुजाहिदीन क्यों होता, आतंकी संगठन का नाम क्यों होता, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया का में इंडिया क्यों होता। तो उन्होंने ये जो मुद्दे उठाए हैं ये गंभीर मुद्दे हैं और इन सब का लक्ष्य एक ही है।
कि कांग्रेस पार्टी और उसके साथी दल जो ये कोशिश कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी से नेशनलिज्म का मुद्दा वापस लिया जाए, वो नेशनलिज्म का मुद्दा भारतीय जनता पार्टी से वापस लेने के लिए प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि अगर आपका ये इरादा है भी तो नाम इंडिया रख लेने से नहीं होने वाला है। असल में कांग्रेस की समस्या ये है कि वो हमेशा केवल प्रतीकों की राजनीति करती रही है, कुछ सब्सटेंशियल जो है, कुछ ठोस करने में उसका यकीन नहीं रहा। चाहे मुस्लिम तुष्टिकरण की बात हो, चाहे समाज के गरीब वर्गों की बात हो, समाज के गरीब वर्गों के लिए कांग्रेस पार्टी की सरकारें उतना ही करती रहीं जिससे वो जीवित रहें। उनमें शिक्षा न बढ़ने पाए, उनमें रोजगार न बढ़ने पाए, वो अपने पैरों पर खड़े न होने पाए, सरकार पर निर्भर रहे। ये कांग्रेस पार्टी का लक्ष्य था जिसमें वो सफल रही, जब तक सत्ता में रही वो ऐसा करती रही। अब जो बदलाव हो रहा है, जो चाहे आप दलित समाज की बात करें, चाहे आप जनजातीय समाज की बात करें, अति पिछड़ों की बात करें, पूरे देश में जो ये परिवर्तन आया है वो कांग्रेस और उसके साथियों की राजनीति के अनुकूल नहीं है। अब आप बताइए, इंडिया नाम रख लिया तो इंडिया में क्या डेमोक्रेसी का स्वरूप वो होगा जो पश्चिम बंगाल में दिखाई दे रहा है कि चुनाव से पहले, चुनाव के दौरान और चुनाव के बाद भी हिंसा होगी, अपने विरोधियों की हत्या की जाएगी और उस पर बाकी उन जो जो हत्या कराने वाले हैं, जिसमें सहयोग करने वाले हैं, यानी सत्तारूढ़ दल जो तृणमूल कांग्रेस है वो और उसके साथी दल, कोई कुछ बोलेगा नहीं, चाहे कांग्रेस हो चाहे दूसरे दल हो, कोई पश्चिम बंगाल में जो कुछ हो रहा है उसके खिलाफ बोलने को तैयार नहीं है। और वही mamatabanerjee विपक्षी एकता में जो ये इंडिया बना है, गठबंधन बना है, उसमें लगभग अनौपचारिक रूप से, कोई औपचारिक घोषणा नहीं हुई, अनौपचारिक रूप से नंबर दो की हैसियत रखती है। तो अगर ये ये गठबंधन, इंडिया नाम का गठबंधन जीत कर आया तो क्या डेमोक्रेसी का मॉडल वही होगा और क्या मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति वही होगी जो mamatabanerjee जिस पर चल रही हैं? इस गठबंधन में आम आदमी पार्टी नाम की पार्टी भी है, अरविंद केजरीवाल नाम के नेता हैं। उन, उनकी कुल राजनीति उन्हीं के मुताबिक अराजकता की है। ये एक ऐसी पार्टी है जिसकी कोई विचारधारा नहीं है, या कहें कि अराजकता ही जिसकी विचारधारा है। वो लगातार अराजकता की बातें और अराजकता के काम करते रहे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप में पूरी तरह से लिप्त है। तो क्या भ्रष्टाचार के जो आरोपी हैं वो इस गठबंधन की सरकार बनने पर देश में सम्मानित किए जाएंगे? क्या इस सरकार की घोषित नीति होगी, राष्ट्रीय नीति होगी कि भ्रष्टाचार के आरोपियों के खिलाफ कुछ नहीं होगा या भ्रष्टाचार की कोई जांच नहीं होगी? ये ऐसे मुद्दे हैं जिनका जवाब इस गठबंधन को देना पड़ेगा आने वाले समय में।
ये जो जनता है इस देश की, वो पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा अवेयर है। उसको मालूम है कि कौन किस इरादे से क्या कर रहा है। उसको मालूम है कि जो भी नीति बनाई जा रही है, कार्यक्रम हो रहे हैं, जो घोषणाएं हो रही हैं, उनके पीछे की नीयत क्या है। वो वो किसी के बारे में फैसला अपनी राय बनाता है, अपनी धारणा बनाता है, उसकी नीयत को पहचान कर। और विपक्ष की नीयत अभी तक साफ दिखाई नहीं दे रही है कि स्पष्ट रूप से उनका उनका एजेंडा क्या होगा। इन सब लोगों को जोड़ने का ये एक ही फेविकोल है, एक ही गोंद है, ए, ए, एक ही जो है एडिसिव है, और वो है नरेंद्र मोदी का विरोध। इसके अलावा कोई कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। नरेंद्र मोदी के विरोध के नाम पर ये लोग, ऐसे लोग इकट्ठा हो रहे हैं जो एक दूसरे को नहीं देखना चाहते। आम आदमी पार्टी का बस चले तो पूरी कांग्रेस को ख़त्म करके हजम कर जाए, और कांग्रेस का बस चले तो आम आदमी पार्टी को इस देश की राजनीति से बाहर कर दे। तो ये ऐसे लोग हैं। तृणमूल कांग्रेस नहीं चाहती कि पश्चिम बंगाल में कांग्रेस और सीपीएम खड़े होने की भी स्थिति में रहें। तो ऐसा बेमेल गठबंधन है, इसमें मेल का एक एक ही एक ही सूत्र है, और वो है मोदी विरोध। तो केवल मोदी विरोध के नाम पर इस गठबंधन को देश का मतदाता वोट क्यों देगा? जब तक आप कोई नैरेटिव खड़ा नहीं करते, जब तक आप बताते नहीं उसको कि जो ये सरकार कर रही है वो गलत क्यों है और जो आप करना चाहते हैं वो क्या है। ये सरकार जो जो काम गलत कर रही है, जो चीज़ें गलत कर रही है, उसको आप ठीक कैसे करेंगे? आप कह रहे हैं कि इस सरकार ने डेमोक्रेसी ख़त्म कर दी है, तो आप डेमोक्रेसी को कैसे बहाल करेंगे? पश्चिम बंगाल का मॉडल लेकर आप तुष्टीकरण को कैसे ख़त्म करेंगे? उस तुष्टीकरण तो खैर ख़त्म करने का मामला उनके एजेंडे में भी नहीं है। तुष्टीकरण तो उन, उनकी जो है एक तरह से कहें कि स्ट्रेटजी का पार्ट है, पॉलिटिकल स्ट्रेटजी का पार्ट है। मोदी और मोदी की सरकार जनतंत्र को ख़त्म कर रही है, इस बात को जितना ज़ोर ज़ोर से विपक्ष बोलेगा उतना ही उससे सवाल पूछा जाएगा कि भाई आपके शासन वाले राज्यों में क्या हो रहा है? जो राजस्थान में हो रहा है, क्या वो महिलाओं का सम्मान है? महिला सम्मान की बात कर रहे हैं कि मोदी के राज में महिलाओं का सम्मान नहीं रह गया है, तो जाहिर है कि आपको बताना पड़ेगा कि क्या महिला सम्मान का राजस्थान मॉडल होगा। Manipur की बात हो रही है, Manipur हो या northe east के दूसरे राज्य हों, ये लिगेसी इशू है। ये लिगेसी इशू जो है कांग्रेस की देन है, जो भारतीय जनता पार्टी को मिले हैं। नगालैंड में नगाओं की समस्या बड़ी भीषण थी, जो कुकी विद्रोही हैं, ये ये आतंकवादी हैं, इनसे ज़्यादा खतरनाक थे, ज़्यादा हथियारबंद थे। उस समस्या को इस सरकार ने सुलझाया, ठीक किया। ये समस्या भी ठीक हो जाएगी। ऐसी समस्याओं को के सुलझने में समय लगता है। northe east पिछले नौ साल से शांत है, वरना northe east के बारे में हम लोग जो खबर सुनते थे, पढ़ते थे, वो ब्लॉकेड की कि आज ये हाईवे बंद है, कल वो हाईवे बंद है, और एक नेक्सस बन गया था इन आतंकवादियों, उग्रवादियों, वहाँ के प्रशासन, वहाँ की पॉलिटिकल लीडरशिप के बीच में। इस नेक्सस को तोड़ा है सरकार ने। तो केवल नाम इंडिया रख लेने से आपको राष्ट्रवाद का मुद्दा मिल जाएगा, आपके गोद में आकर गिर जाएगा, ऐसा होने वाला नहीं है। अगर आप सेना की कार्रवाई पर सवाल उठाएंगे, अगर आप भारत सरकार की बजाय चीन की सरकार की बातों पर ज़्यादा भरोसा करेंगे, जितने भी राष्ट्रवाद से जुड़े मुद्दे हैं जो राष्ट्रवादी ताकतों के विरोधी हैं उन सबका समर्थन करेंगे, तो फिर आपके पास राष्ट्रवाद का मुद्दा कैसे आएगा? मुद्दा ये है, नाम का मुद्दा नहीं है। नाम तो एक प्रतीक है जिसके बहाने इस मुद्दे पर चर्चा हो रही है। असली मुद्दा ये है कि विपक्ष को लग रहा है कि राष्ट्रवाद के मुद्दे पर हम लगातार मात खाते जा रहे हैं, उससे निकलने का क्या तरीका है, तो उनको कुछ नहीं सूझा। दरअसल वो प्रधानमंत्री ने ठीक कहा कि ये दिशाहीन गठबंधन है, इसको मालूम नहीं है कि क्या करना है, अपने विरोधी से नैरेटिव कैसे छीनना है ये पता नहीं है। तो उनको ए, एक रास्ता नज़र आया कि नाम रख लो, गठबंधन का नाम इंडिया रख लो, उससे लोग मान लेंगे कि हम हम सबसे बड़े राष्ट्रवादी हैं और इनका राष्ट्रवाद नकली है, हमारा राष्ट्रवाद असली है। ऐसा होता नहीं है, होगा भी नहीं। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।